नमस्कार, आप देख रहे हैं VMR Bharat TV. मैं हूँ आपके साथ अंशु। खबरों की शुरुआत करते हैं। धौलपुर के नए जिला कलेक्टर श्रीनिधि बीटी अवैध और गैरकानूनी कार्यों पर लगाम लगाने के लिए पूरे एक्शन में नजर आ रहे हैं, जिसके चलते शुक्रवार को वो भारी लवाजमे के साथ अचानक बसेड़ी इलाके के रमदा वनक्षेत्र में पहुँच गए, जिससे खनन माफिया में हड़कंप मच गया। इस दौरान रमदा में अवैध खनन के खिलाफ कार्रवाई करते हुए दो हाइड्रा मशीन, दो कंप्रेशन मशीन, एक ट्रैक्टर मय जनरेटर मशीन, तीन बारसो मशीन को जब्त कर वन अधिनियम के तहत कार्रवाई की गई। जिला कलेक्टर ने कहा, वन विभाग संपूर्ण क्षेत्र में मार्किंग करे और किसी भी गतिविधि पर सख्त निगरानी रखे। उन्होंने उपवन संरक्षक को क्षेत्र में वॉच टावर बनाकर निगरानी रखने के निर्देश दिए। उन्होंने निर्देशित किया कि सभी प्रकार के निगरानी तंत्र को मजबूत करते हुए सख्त निगरानी की जाए। जिला कलेक्टर ने उपखंड अधिकारी एवं तहसीलदार बसेड़ी को ऐसे लोगों के विरुद्ध कार्रवाई करने के निर्देश दिए। जिला प्रशासन वन विभाग के साथ अवैध खनन के विरुद्ध लगातार कार्रवाई जारी रखेगा। सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार दिन भर जिला कलेक्टर भारी लवाजमे के साथ बसेड़ी सरमथुरा इलाके में ही रहे। उन्होंने गैर कानूनी कार्यों पर अतिशीघ्रता से लगाम लगाने के सख्त निर्देश दिए। जिला कलेक्टर श्रीनिधि बीटी ने फोन पर हुई बातचीत में बताया कि ये कार्रवाई मुख्यमंत्री और मुख्य सचिव द्वारा वीडियो कॉन्फ्रेंस के दौरान दिए गए निर्देश के तहत की गई है, जो वन विभाग, खनिज विभाग, रेवेन्यू विभाग और पुलिस के साथ मिलकर संयुक्त रूप से की है और आगे भी जारी रहेगी। इस मौके पर उप वन संरक्षक वन्य अनिल यादव, उप वन संरक्षक किशोर गुप्ता मौके पर उपस्थित रहे।
कल शुक्रवार को श्रीमान कलेक्टर महोदय, वन विभाग, माइनिंग, ट्रांसपोर्ट और पुलिस के साथ हमने संयुक्त रमदा में रमदा क्षेत्र में संयुक्त कार्रवाई की है, जिसमें वहाँ पर दो हाइड्रा और जनरेटर और व्हाट्सएप मशीनें जब्त की हैं। इसमें जो है ना बड़ी तादाद में खनन होना वहाँ पे पाया गया था। बहुत भूमाफिया सारे भाग गए थे और हमने सारा सामान जब्त करके और पुलिस के कस्टडी में रखवा दिया गया है।